चेतना, तुम्हें पता है हमारी फैमिली में सभी टॉपर्स हैं। Everyone in our family is a topper.
That's nice.
Hello, क्या तुम फेल हो गई? You are a black sheep of our family. मैंने कहा you are a black sheep of our family. इसका मतलब क्या है? ब्लैक शीप वो इंसान होता है जो पूरे खानदान का नाम खराब कर दे, जो पूरी फैमिली का नाम बदनाम कर दे। Black sheep of the family. अब आप बताओ कि आपकी फैमिली में ब्लैक शीप कौन है और क्यों है, कमेंट्स में बताना। जब हमारी इस तरह से चेकिंग होती है तो इसे इंग्लिश में बोलते हैं frisking. Frisking. The lady guard is frisking everybody. Lady guard हर किसी की Frisking कर रही है। इसकी पास्ट फॉर्म होगी frisked. I was frisked twice. मेरी दो बार Frisking हुई। अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि तुम बिना Frisking के अंदर एंटर नहीं कर सकते और मुझे कमेंट्स में बताओ। चेतना, मैंने नया ब्लूटूथ स्पीकर खरीदा है। I have bought a new Bluetooth speaker.
How's it?
इसके प्राइस के हिसाब से इसके फीचर्स काफी कम हैं। इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे कि इसके प्राइस के हिसाब से इसके फीचर्स काफी कम हैं? हम कहेंगे its features are quite less in comparison to its price. Its features are quite less in comparison to its price. इसी तरह हम कह सकते हैं कि उसकी एज के हिसाब से उसकी हाइट काफी कम है। His height is quite less in comparison to his age. अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि मोबाइल के प्राइस के हिसाब से उसकी स्पीड काफी कम है और मुझे कमेंट्स में बताओ।
Sir, क्या हुआ? क्या हुआ?
पता है, मैं ना सपने में नोरा फतेही के साथ डांस कर रहा था। In my dream I was dancing with Nora Fatehi.
Nora Fatehi, वो तो सूखी हड्डी है।
वो तो सूखी हड्डी है। इसकी इंग्लिश क्या होगी? She is skin and bone. She is skin and bone. अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि मेरा भाई तो सूखी हड्डी है और मुझे कमेंट्स में बताओ।
थक गए।
हाँ यार, कॉफी पीने चले? Let's go for a coffee.
किसी और दिन चलते हैं। Let's go some other day.
किसी और दिन चलते हैं। Let's go some other day. Chetna, तुम्हारे बर्थडे की प्लानिंग हो गई? Is your birthday planning done?
It still has some loose ends.
Chetna ने कहा it still has some loose ends. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि प्लानिंग अभी फाइनलाइज नहीं हुई है। इसमें कुछ कुछ चीजें हैं जो फाइनल होनी रहती हैं, पूरी तरह फाइनल नहीं हुई हैं। It still has some loose ends. अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि मेरे प्रोजेक्ट की कुछ कुछ चीजें हैं जो अभी फाइनल नहीं हुई हैं और मुझे कमेंट्स में बताओ।
अरे नटराज की पेंसिल, इसको देखकर तो मेरे बचपन के दिन मेरी आंखों के सामने आ गए। इस बात को हम इंग्लिश में कैसे कहेंगे कि इसको देखकर मेरे बचपन के दिन मेरी आंखों के सामने आ गए? My childhood days flashed before my eyes on seeing this. My childhood days flashed before my eyes on seeing this. अब आप इसी बात को कमेंट्स में लिखो ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। My childhood days flashed before my eyes on seeing this. Anu, Anu,
I am sorry अगर मैं आपके पर्सनल मैटर में घुस रही हूँ, बट आपको इसे कुछ गिफ्ट देना चाहिए।
चेतना ने कहा I am sorry अगर मैं आपके पर्सनल मैटर में घुस रही हूं। कई बार हम किसी को कुछ सलाह देना चाहते हैं लेकिन हमें डर होता है कि हम उनके पर्सनल मैटर में तो नहीं घुस रहे। इस बात को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? हम बोलेंगे I am sorry if I am overstepping. I am sorry if I am overstepping मतलब I am sorry कि अगर मैं आपके पर्सनल मैटर में घुस रहा हूं या घुस रही हूं। सो चेतना ने कहा I am sorry if I am overstepping but you should gift her something. I am sorry अगर मैं आपके पर्सनल मैटर में घुस रही हूं लेकिन आपको इसे कुछ गिफ्ट देना चाहिए। अनु,
पीछे बहुत ठंड है।
पीछे बहुत ठंड है। It's too cold at the back. आपको पता है इसका नाम पैंट्स कैसे पड़ा? एक मजेदार कहानी है। आज से कई साल पहले यूरोप में कॉमेडी प्ले हुआ करता था जिसमें एक कैरेक्टर था, उसका नाम पैंटलून था। वो इस तरह की चीज पहना करता था। उसको देखकर ये फैशन में आ गया, सब लोग ये पहनने लगे और इसे पैंटलून्स कहने लगे। वहीं से ये नाम hindi में आया तो पतलून बन गया और इंग्लिश में जाकर शॉर्ट हो गया और पैंट्स बन गया। अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि मेरे पास ब्लू कलर की पैंट्स नहीं है और मुझे कमेंट्स में बताओ। चेतना, तुम डाइटिंग नहीं कर रहे थे? Weren't you dieting?
Now I'm in a goblin mode.
Chetna ने कहा now I am in a goblin mode. इसका मीनिंग क्या है? गॉब्लिन मोड का मतलब पता होना बहुत जरूरी है क्योंकि यह है Oxford word of the year. Goblin mode का मतलब है आपका एक ऐसा मोड जब आप दुनिया की परवाह नहीं करते, वो करते हैं जो आपका मन करे बिना ये सोचे कि लोग क्या कहेंगे। इसे कहते हैं गॉब्लिन मोड में होना। I am in a goblin mode, मैं एक ऐसे मोड में हूं जहां मुझे कोई परवाह नहीं कि दुनिया क्या सोचेगी। अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि क्या तुम गॉब्लिन मोड में हो और मुझे कमेंट्स में बताओ। YouTube पे मेरे मजेदार लेसन्स को ढेर सारा प्यार देने के लिए थैंक यू। आज आपकी पॉपुलर डिमांड पे मैं लॉन्च कर रहा हूं आइल्ट्स कोर्स, जिसमें आइल्ट्स एग्जाम क्लियर करने के चारों modules speaking, listening, reading, writing में आपको परफेक्ट बनाया जाता है ताकि आप एक ही अटेम्प्ट में इस एग्जाम को क्लियर कर सको। मेरे साथ होंगे आईडीपी और ब्रिटिश काउंसिल सर्टिफाइड ट्रेनर्स जिनको इस आइल्ट्स एग्जाम के टिप्स एंड ट्रिक्स पता है और वो आपका विदेश जाने का सपना सच कर सकते हैं। इस कोर्स में एक प्री लॉन्च ऑफर है जिसकी डिटेल्स के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप Awal English dot com पर भी जा सकते हैं। अगर होना है सफल तो फॉलो Awal।